Hello student, good morning, बच्चो आज आप पढ़ रहे हैं, fraction, fraction means, एनिशना fractions क्या होते हैं, a fraction is a number that stands for part of whole, बच्चो सपोस देन आपके पास एक pencils हैं, और उन्हें आपको कितने भागो मिट्वाइट करने हैं, सपोस देन आप 4 मिट्वाइट कर सकते हैं, ठीक है, four friends को आपको देने हैं, तो आप कैसे divide करेंगे, eight divided by four, तो सभी को कितने कितने मिलेंगी, two, two, यानि आप इसको fractions को लिख सकते हैं, eight upon four, जैसे यहाँ पर one upon four, one upon five, इसे हम क्या कहते हैं, इन्हें हम fractions कहते हैं, बच्चे जैसे one upon two है, तो इस fraction को हम half पढ़ते हैं, one upon four को, one upon four को क्या पढ़ते हैं, one fourth, one upon three को क्या पढ़ते हैं, one third, okay बच्चो, तो अब जिस आप कहेंगे, fractions कैसे लिखते हैं, तो बच्चो, fractions को लिखने के लिए, जब भी कोई fraction लिखना होता है, तो जो नंबर हम line के नीचे लिखते हैं, उसे हम denominator कहते हैं, और जिस नंबर को हम line के ऊपर लिखते हैं, उसे हम numerator कहते हैं, the number written below the line is called denominator, and the number written above the line is called numerator, okay बच्चो, अब आपको क्या करना है, इस chapter भी दिएगे, question में केवल ये लिखा है, divide by 5, यहां पर बच्चो देखिए, एक rectangle shape दिया हुआ है, इसको हम rectangle shape कर सकते हैं, जो भी figure दिया है, इसे आपको divide करना है, divide कैसे, जिस से इननका divide by 5, तो equal parts में divide करना है, equal 5 parts किजिए उसको, और आप fractions क्या हो जाएंगे, 1 upon 5, 5, क्योंकि आपने उसको कितने भागो में divide किये, 5, इसी प्रकार से, जैसे यहां divided by 6, तो बच्चो कैसे करना है आपको, सबसे पहले इन ड्रा की जी शेप, अब आप क्या करेंगे, इनने equal 6 parts में divide करना है, आप इसके लिजे, इसके लेते हुए, आप इनको 6 parts में divide कर देंगे, और आप क्या लिखेंगे इसको, 1 upon 6, क्योंकि आपने इसको 6 times divide किया, आप divided by 3, जो आप कितने parts में divide करेंगे आप इसको, 3 parts, और वो 3 parts equal, इक क्यों मने एक ही जैसे होनी चाहिए, यह लिए कि कोई छोटे, कोई बड़े नू, इसलिए आपको, इसमें scale use करना है, तो बच्वब आपको समझ में आ गया है, जैसे divide by 9, तो 9 equal 9 parts में आपको divide करने है, ओके, और इसको यूज़ करने के लिए, आप एक क्यों मनाने के लिए scale का use करेंगे, तो बच्वब आपको समझ में आ गया है, अब दीगे इस worksheet को, आप अपनी, इसी course book में ही solve करें पहले, ठीके बच्वब? आपको समझ में आ गया हो का बच्वब तो, ओके बाइब बाइब